वहाँ भगवान कल्कि का अवतार होना है, ये शास्त्रों में वर्णन है, कब होना है ये भी भी वर्णन है।
मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि पुरातत्व विभाग के सर्वेक्षण के बाद यह तय हो जाएगा, जब वह रिपोर्ट सौंपेगी कोर्ट को और कोर्ट आदेश जारी करेगा, तो जिस प्रकार से राम मंदिर का फैसला हिंदुओं के पक्ष और समर्थन में आया था, निश्चित ही हरिहर का फैसला भी हिंदुओं के समर्थन में आएगा।
देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, आज से नहीं है, सदियों से है। ये हमारे पुराण शास्त्रों में वर्णन है संभल का, और संभल बहुत प्रसिद्ध स्थान है। लेकिन अब उसमें जो विवाद शुरू हो गया है ये गलत है, और जैसा होगा वो तो सर्वे होगा, इसके बाद सर्वे का आदेश हो गया है, कोर्ट के माध्यम से वो तय होना है। लेकिन वस्तुतः ये है कि जो शास्त्रों में हमारे वर्णन है और जिसकी जितनी भी प्रसिद्धियां हैं वो सभी सभी स्थानों को, कोई भी ऐसे स्थान नहीं है हिंदू के और जिस पर मुसलमानों ने कोई न कोई ऐसा घटना कर दिया हो या तोड़ दिया हो या उसको सर्वे में या उसको अपने वक्फ बोर्ड में ले लिया हो, ऐसा चल रहा है। लेकिन जिस प्रकार से इसको सब कोर्ट में गया है तो निश्चित है ये हो जाएगा कोर्ट के माध्यम से, क्योंकि वहाँ भगवान कल्कि का अवतार होना है, ये शास्त्रों में वर्णन है, कब होना है ये भी भी वर्णन है। तो ऐसी स्थिति में इसको सर्वे करके और इसको पूर्णतया निरीक्षण करके अच्छी प्रकार से इसका जांच करके और इसको हिंदू के पक्ष में कोर्ट को आदेश कर देना चाहिए, क्योंकि ये हमारे शास्त्रों में पूर्णतया वर्णन है जो हमारे शास्त्रों में है और जिस जिसकी प्रसिद्धि इस प्रकार से है और कल के अवतार भी होना है। ऐसे संभल को जिस प्रकार से विवाद में कर दिया गया है मस्जिद के माध्यम से, वह गलत है और इसको तत्काल निर्णय लिया जाए, यह है हिंदुओं का मांग है।
जिस प्रकार से 90 के दशक में कार सेवा के माध्यम से बाबरनामा को अयोध्या में ध्वस्त कर दिया गया था, अयोध्या से मैं दिवाकराचार्य महाराज आह्वान करता हूं सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद और प्रभु श्री राम को विजयश्री का हार पहनाने के बाद यह सुनिश्चित हो जाता है, यह तय हो जाता है कि जो बाबर पैदा तजाकिस्तान में हुआ, जो बाबर मरा भारत में और दफनाया अफगानिस्तान में गया, वह वह बाबर मात्र आतंकवादी आक्रांता था जिसका भारत में कुछ भी नहीं है। और अब भारत में शाही फरमान नहीं बल्कि भारत में संविधान जारी होते हैं और संविधान के न्याय प्रणाली व्यवस्था के अंतर्गत सभी को न्याय दी जाती है। मंगलवार को जो एएसआई सर्वे हुई, मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि पुरातत्व विभाग के सर्वेक्षण के बाद यह तय हो जाएगा, जब वह रिपोर्ट सौंपेगी कोर्ट को और कोर्ट आदेश जारी करेगा, तो जिस प्रकार से राम मंदिर का फैसला हिंदुओं के पक्ष और समर्थन में आया था, निश्चित ही हरिहर का फैसला भी हिंदुओं के समर्थन में आएगा। और बाबर मात्र एक आतंकवादी था, अब शाही फरमान नहीं बल्कि संविधान के अनुसार भारत चलता है। अब भारत मुगलों के अनुसार नहीं, भारत अपनी विरासत को लेकर आगे चल रहा है। संगठित हिंदू में अब जो है शक्ति आ गई है, वह एक साथ न्याय के लिए आगे बढ़ रहा है। और न सिर्फ संभल, काशी, मथुरा, बल्कि चालीस हजार मंदिरें जब तक हम स्वतंत्र नहीं करवा लेते हैं, सवा सौ करोड़ हिंदू संकल्पबद्ध तरीके से, प्रतिबद्ध तरीके से, कटिबद्ध तरीके से एक साथ होकर इन मुगलों आतंकवादी डकैतों के सर्वनाश के लिए तैयार है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।